हेलो दोस्तों, यदि आप abacus UP form fill करना चाहते हो तो दोस्तों आपको अपने फ़ोन फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप कर देना है abacus UP abacus UP abacus UP UP type कर देने के बाद दोस्तों आपको उसको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद दोस्तों आपके पास ये पेज ओपन होगा। पेज ओपन होने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर फर्स्ट वाली साइट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक कर देते हो तो दोस्तों आपको नीचे की ओर आना है। आपको यहाँ पर स्टूडेंट वाले सेक्शन पर क्लिक कर देना है। स्टूडेंट जैसे ही आप सेक्शन पर क्लिक कर देते हो तो दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा न्यू रजिस्ट्रेशन। आप यहाँ से न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप क्लिक करते हो तो दोस्तों आपको यहाँ पर अपना फ़ोन नंबर भर देना है और फिर आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी भर देनी है। जैसे ही आप अपनी ईमेल आईडी फ़ोन नंबर भर देते हो तो दोस्तों आपको यहाँ पर जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर जैसे ही आप कर देते हो तो आपको यहाँ पर एक ओटीपी आएगा आपके फ़ोन पर या फिर आपके मेल पर ओटीपी आएगा। दोस्तों जो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आया होगा तो दोस्तों आपको यहाँ पर वो डाल देना है। फिर आपको कैप्चर कोड भर देना है। कैप्चर कोड भरने के बाद दोस्तों आपको valid OTP to proceed to registration form पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आपको फिर अपने ईमेल आईडी पर जो ओटीपी आया होगा या फिर जो मोबाइल नंबर पर ओटीपी आया था वही सेम आपको यहाँ पर भी डाल देना है। और दोस्तों फिर आपको कैप्चर कोड भर देना है। कैप्चर कोड भरने के बाद आपको वैलिड ओटीपी पर क्लिक कर देना है रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर। जैसे ही आप जैसे ही आपका ओटीपी कंफर्म होता है तो दोस्तों आपके पास ये पेज ओपन होगा और ये पेज ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर सबसे शुरू में यहाँ पर आपको ऊपर की ओर दिखाई दे रहा होगा स्टेट नेम। आपको यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ से फिर आप डिस्ट्रिक्ट नेम यानी आप अपना ज़िले, जैसे कि जो भी आपका ज़िला है आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ पर यूनिवर्सिटी नेम और यहाँ पर कॉलेज नेम और हाई स्कूल बोर्ड जो कि आपने किस बोर्ड से आपने हाई स्कूल किया है और यहाँ पर आप अपना इंटर जो आपका हाई स्कूल का रोल नंबर है आप यहाँ पर अपना रोल नंबर डालेंगे और आपको यहाँ पर पासिंग ईयर यानी आपने हाई स्कूल कौन से सन में पास किया है और आपको यहाँ पर फिर अपना नेम और यहाँ पर अपना फादर नेम और आपके यहाँ पर ईमेल आईडी पहले से ही आएगी और मोबाइल नंबर भी आपको यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपको यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ और आपको यहाँ पर पासवर्ड भरना है, जैसे कि आप जो भी अपना नाम लिख सकते हैं और फिर उसके आगे कुछ आप at the rate one two three जो भी आप अपना सेलेक्ट करना चाहते हैं आप यहाँ से कंफर्म पासवर्ड करें। फिर आपको यहाँ पर कैप्चर कोड भर देना है। फिर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप दोस्तों फिर आपको सबमिट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर दोस्तों जैसे ही आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है तो दोस्तों आपके पास वहाँ पर एक पेज ओपन होगा। जैसे आप पेज ओपन होगा तो वहाँ पर आपको उसका स्क्रीनशॉट लेना है और दोस्तों फिर आपको वहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर स्टूडेंट पर क्लिक करना है।
जैसे आप स्टूडेंट पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों अब यहाँ से आप लॉगिन करना है आपको। आपको यूज़र टाइप में आप अपना कॉलेज चुन सकते हैं, government college, aided college, self finance college, state university campus, जो भी आपका कॉलेज है आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों फिर आपको यहाँ पर अपना यूज़र नेम में आपको मोबाइल नंबर जो कि आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त आपने वहाँ पर भरा था, आपको वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर भरना है। फिर आपको यहाँ पर जो कि आपने पासवर्ड बनाया था आप वही पासवर्ड आप यहाँ पर भरेंगे और फिर आपको कैप्चर कोड भर देना है। फिर आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपके पास ये पेज ओपन होगा। आपको यहाँ पर तीन step, student profile, student current profile, present examination data, आपको यहाँ पर ये तीनों प्रोसेस कंप्लीट करने हैं। और दोस्तों सबसे पहले आपको स्टूडेंट प्रोफाइल पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ पर बेसिक इन्फॉर्मेशन, आपको यहाँ पर अपनी क्लास, आप कौन सी क्लास में है आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों फिर आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर और फिर आपको category, sub category, religion, minority status, originally residents of select कर देना है। फिर आपको फिजिकली और यहाँ पर नेशनलिटी, आप इंडियन यानी कि आप इंडियन हैं, आप यहाँ से इंडियन सेलेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों फिर आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं आपके पास बेसिक इन्फॉर्मेशन फर्स्ट के लिए आपके यहाँ पर आपके फादर की इनकम, एनुअल इनकम कितनी है आपको यहाँ पर फिलअप कर देनी है। आपके पिताजी क्या करते हैं आपके यहाँ पर फिलअप कर देना है। Mother, mother name, mother occupations और यहाँ पर आपके पेरेंट्स यानी कि आपके पेरेंट्स का मोबाइल नंबर और आपके स्कॉलरशिप की आवश्यकता है और इनकम सर्टिफिकेट नंबर। फिर आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपके पास अब आपको यहाँ पर अपना एड्रेस फिलअप कर देना है। आपको यहाँ पर अपना एड्रेस फिलअप करना है, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड, फिर आपको यहाँ पर टिक कर देना है। आपको सेम यहाँ पर भी अपना एड्रेस फिलअप कर देना है। फिर आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आपको फिर एकेडमिक इन्फो में आपको यहाँ से जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन है आप यहाँ से जहाँ तक भी आपने एजुकेशन प्राप्त किया है आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। ईयर, आप अपना हाई स्कूल का रोल नंबर, ईयर, इंटरमीडिएट जो भी आपने यहाँ से किया है और आप यहाँ पर सब्जेक्ट और रोल नंबर डाल के आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। फिर आपको दोस्तों अपलोड डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों फिर आपको यहाँ से एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स जैसे कि आपने टेंथ और ट्वेल्थ डिग्री जो भी आपने क्वालिफिकेशन पास किया है आप यहाँ से उनकी पीडीएफ बना करके अपलोड करेंगे। और दोस्तों category certificate, income certificate, scholarship के और उसके बाद आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है। दोस्तों जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको ऊपर की ओर थ्री लाइन दिखाई दे रही होगी, आपको यहाँ पर आना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपके पास यहाँ पर डैशबोर्ड पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पर स्टूडेंट करंट प्रोफाइल पर क्लिक कर देना है।
दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन, जैसे कि आप कौन सी क्लास में और मतलब आप कौन सा ईयर है आपका और आप यहाँ से क्या कर रहे हैं दोस्तों आप यहाँ से सिलेक्ट करें। और दोस्तों सेमेस्टर आपका कौन सा है, क्या आप ऑनलाइन क्लास ले रहे हो, क्या आपके पास मोबाइल और लैपटॉप द्वारा आपने ऑनलाइन क्लास लिया है। फिर आपको सेवन नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। फिर आपको एड्रेस में आपको सेम, जैसे कि आपने पहले एड्रेस फिलअप किया था, आप यहाँ पर सेम अपना एड्रेस फिलअप करेंगे। फिर आपको बैंक इन्फो, यानी कि आपको बैंक इन्फॉर्मेशन, आपका bank name, bank branch, bank IFSC code, bank account number, bank address, फिर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। फिर से आपको थ्री डॉट पर ऊपर की ओर दिखाई दे रहा होगा, आपको थ्री लाइन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे फिर आपको डैशबोर्ड में जाना है। फिर आप प्रेजेंट एग्जामिनेशन डाटा पर क्लिक करेंगे। और दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी सब्जेक्ट यानी कि आप फैसिलिटी नेम आप क्या कर रहे हो, और दोस्तों आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों आपको यहाँ पर सब्जेक्ट मेजर अपने सब्जेक्ट का नाम लिख देना है, जो भी आपके पास सब्जेक्ट है। और दोस्तों फिर आपको मेजर सब्जेक्ट सेकंड कंपलसरी, और यहाँ पर दोस्तों मेजर सब्जेक्ट थर्ड, फिर आपको stream name, subject name, university name, college name, minority, minor elective subject paper. और दोस्तों फिर आपको सब्जेक्ट, यूनिवर्सिटी, कॉलेज, कोकुलर में भी आपको, और skill course, research interface field, आप किसी रिसर्च में। और दोस्तों फिर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, आप यहाँ से फाइनल लॉक में जा करके आप अपने सभी स्टेप्स स्टेप्स को देख सकते हैं कि आपके थ्री, आपके यहाँ पर थ्री टिक शो करेगा और फिर आपको आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। और दोस्तों आपको यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। धन्यवाद।